इन दिनों देवभूमि Himachal में मानसून पूरे सवाब पर है। himachal pradesh के कई इलाकों में जहां मानसून जो है वो कहर बरपा रहा है, वहीं अगर himachal pradesh की दूसरी राजधानी और पर्यटन हब धर्मशाला की मैं बात करूं तो यहां पर मानसून जो है उसकी बदौलत मौसम जो है वो पूरी तरह से सुहावना बना हुआ है। अगर मैं तस्वीरें साझा करूं आप लोगों को तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर झीनी झीनी सी बारिश हो रही है, हल्की हल्की सी बारिश अभी हो रही है। सुबह हालांकि काफ़ी ज़्यादा बारिश यहाँ पर हुई थी सुबह के वक्त, उसके बाद से लगातार बारिश जारी है, लेकिन बारिश जो वो हल्की हल्की हो रही है। नदी नाले भी अब जो है वो पानी से लबालब भरे हुए हैं और साथ ही साथ जो गर्मी थी या हुमस थी वो सब जो है अब कम होती हुई यहाँ पर नजर आ रही है। और जो सैलानी himachal pradesh के जो अपर एरियाज़ में पहले जाया करते थे वो भी अब कहीं ना कहीं डाइवर्ट होकर जो है वो इन क्षेत्रों में आने शुरू हो गए हैं, ख़ासतौर पर धर्मशाला में आने शुरू हो गए हैं, क्योंकि इस बार धर्मशाला में जो है जिस तरह से इससे पहले जिस मानसून ने अपना कहर जो है वो धर्मशाला और एडजॉइनिंग इलाकों में शाहपुर या बाकी के इलाकों में, कांगड़ा के बाकी हिस्सों में बरपाया था, इस बार जो है ऐसा गनीमत है और शुक्र है कायनात का कि इस तरह से इस बार कुछ देखने को नहीं मिला है। और हाँ, यहाँ इस बार जो है वो काफ़ी सुहावना मौसम बना हुआ है और उसी सुहावने मौसम का लुत्फ उठाने के लिए बहुत से टूरिस्ट जो है वो अब इस क्षेत्र की ओर जो है वो रुख कर रहे हैं और लगातार यहाँ पर जो है मौसम इसी तरह से बना हुआ है। सुबह के वक्त अगर बारिश हो जाती है तो दोपहर तक जो है वो धूप खिलती है, शाम को फिर से बारिश हो जाती है और ठीक इसी तरह से यहाँ पर मौसम बना हुआ है। और अगर मैं बात कांगड़ा के बाकी हिस्सों की करूं जो कि मैदानी इलाके हैं तो वहां पर काफ़ी टेम्परेचर बढ़ रहा था, हुमस काफ़ी ज़्यादा थी, लेकिन आज वहां पर भी जो है वो बारिश देखने को मिल रही है। कई इलाकों में बारिश हो रही है और सुबह से ही हो रही है, तो लगातार बारिश की वजह से समूची कांगड़ा घाटी में जो है आज मौसम पूरी तरह से सुहावना बना हुआ है और इससे जो है जो बढ़े हुआ टेम्परेचर था उसको पर भी असर पड़ा है और साथ ही साथ जो है अब किसान बागवान जो है उनको भी उनके चेहरों पर भी जो है वो रौनक यहाँ पर इस वक्त देखने को मिल रही है। तो कुल मिलाकर अगर हम लोग आज बात करें तो धर्मशाला में जो है ठंडक महसूस हो रही है, सुहावना मौसम महसूस हो रहा है और अभी एक्सकर्जन के लिए भी ये वाला मौसम जो है बहुत अच्छा है और सुखद यहाँ पर प्रतीत हो रहा है। तो ऐसे में सैलानी चाहें तो धर्मशाला और कांगड़ा की वादियों को निहार सकते हैं, आ सकते हैं, क्योंकि बाकी के हिस्सों में जिस तरह से अभी भी कुदरत जो है वो कहर बरपा रही है या जिस तरह से तस्वीरें सामने आ रही हैं वो कहीं ना कहीं चिंताजनक हैं, लेकिन यहाँ फिलहाल जो है कायनात का शुक्र है, तमाम सारी चीज़ें जो है वो सुखद ही नजर आ रही हैं। धर्मशाला से कैमरा पर्सन राजकुमार कौंडल के साथ विचित्र शर्मा, News18 Himachal.